नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के ग्यारह हजार चार सौ छः युवाओं को नौकरी, निजी क्षेत्र में पचहत्तर प्रतिशत आरक्षण। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शनिवार को Jharkhand के ग्यारह हजार चार सौ छः युवाओं को नौकरी संबंधी नियुक्ति पत्र वितरित किया। जिन युवाओं को नियुक्ति पत्र दिया गया है वह इक्कीस सेक्टर में नौकरी के लिए चयनित किए गए हैं। ढोल नगाड़े के बीच मुख्यमंत्री की इस पहल का स्वागत किया गया। यह युवा निजी क्षेत्र में नौकरी के लिए चयनित किए गए हैं। इसी पहल के साथ आज से Jharkhand में निजी क्षेत्र अंतर्गत स्थानीय नियोजन नीति लागू कर दी गई है। निजी क्षेत्र में चालीस हजार रुपये तक वेतन वाले पदों पर नियुक्ति में पचहत्तर प्रतिशत पद स्थानीय युवाओं के लिए आरक्षित होंगे। नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में प्रभारी मुख्य सचिव अरुण कुमार सिंह ने कहा है कि कैबिनेट की स्वीकृति के बाद नीति की अधिसूचना जारी कर दी गई है। प्रभारी मुख्य सचिव ने कहा है कि इन नीति का लाभ नियोक्ताओं को भी मिलेगा। स्थानीय युवाओं को रोजगार देने से उन्हें स्थानीय लोग का सहयोग प्राप्त होगा। Jharkhand में अगले पाँच दिनों तक मौसम के मिजाज में विशेष बदलाव की उम्मीद नहीं है। अभी उड़ीसा के तटवर्ती क्षेत्र में निम्न दबाव बना हुआ है। इस कारण राज्य में कई स्थानों पर बारिश हो रही है। पिछले 24 घंटे में सबसे अधिक बारिश घाटशिला में हुई है। राजधानी में भी शुक्रवार को रुक रुक कर बारिश होती रही। कहीं कहीं जोरदार बारिश भी हुई है। राजधानी में करीब तीन मिलीमीटर की बारिश रिकॉर्ड की गई। मौसम केंद्र के प्रभारी अभिषेक आनंद के अनुसार पाँच दिन तक हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होती रहेगी। सोलह को कहीं कहीं गर्जन और वज्रपात भी हुई है। Jharkhand में कोरोना का कहर, एक्टिव केस एक हज़ार चालीस। Jharkhand में कोरोना संक्रमण ने एक बार फिर कहर बरपाना शुरू कर दिया है। Jharkhand के 24 में से 20 जिले इस समय कोरोना संक्रमण से जूझ रहे हैं। महज चार जिले ही अब तक इस संक्रमण से अछूत रह गए हैं। आलम यह है कि Jharkhand में एक्टिव मरीजों की संख्या बढ़कर एक हज़ार चालीस हो गई है। चिंता की बात यह है कि राजधानी रांची समेत कई जिलों में ओमिक्रॉन वेरिएंट भी पाए जाने की सूचना है। बताया जा रहा है कि यह वेरिएंट अन्य वेरिएंट की तुलना में काफ़ी तेजी से फैल रहा है। एक एक कर सभी जिलों में चपेट में आने से स्वास्थ्य विभाग अलर्ट मोड में आ गया है। जिन जिलों में अब तक एक भी नए मरीज नहीं पाए गए हैं, वहां विशेष सावधानी बरती जा रही है। वहीं संक्रमण की चपेट में आने वाले जिलों में कोविड जांच की रफ्तार बढ़ा दी गई है। सहायक प्राध्यापक नियुक्ति नियमावली के विरोध में सरकार का पुतला दहन। Jharkhand सरकार के कैबिनेट से पारित सहायक प्राध्यापक नियुक्ति नियमावली के विरुद्ध शनिवार को अल्बर्ट एक्का चौक पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन का पुतला दहन किया गया। इस विरोध प्रदर्शन में Jharkhand के विभिन्न विश्वविद्यालयों के शोधार्थी, अतिथि शिक्षक व अनुबंध शिक्षक शामिल थे।
बता दें, प्रस्तावित नियमावली में शोधार्थियों के पीएचडी अंक के लिए अधिकतम 30 अंक निर्धारित किए गए हैं, जिसके तहत नैक के ए प्लस और ए प्लस प्लस ग्रेडिंग वाले विश्वविद्यालय से पीएचडी करने वाले शोधार्थियों को 30 अंक और ए व बी प्लस प्लस ग्रेडिंग वाले विश्वविद्यालय से पीएचडी करने पर 15 अंक दिए जाएंगे, शेष को 5 अंक प्रदान किए जाएंगे। राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए बोकारो के पांच शिक्षक। राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए बोकारो जिले के पांच शिक्षकों का चयन जिला स्तर पर किया गया है, जिनमें से तीन का नाम राज्य स्तर पर भेजा जाएगा, जहां से पूरे राज्य भर से आए आवेदन पर विचार करते हुए तीन शिक्षकों का नाम राष्ट्रपति पुरस्कार के लिए चयनित कर भेजा जाएगा। उक्त जानकारी देते हुए जिला शिक्षा पदाधिकारी नीलम टोपो ने कहा है कि बोकारो जिले के सरकारी व निजी स्कूलों के शिक्षक 30 जुलाई तक जिले के कुल तेरह शिक्षकों ने राष्ट्रपति शिक्षक पुरस्कार के लिए ऑनलाइन आवेदन किया था। आवेदन करने के बाद जिला स्तर पर आवेदनों की स्क्रूटनी किए जाने के बाद उसमें से कुल पाँच शिक्षकों के आवेदन को सही पाया गया। चयनित शिक्षकों में मध्य विद्यालय माराफारी की शिक्षिका संगीता पाठक, मध्य विद्यालय जुनौरी के शिक्षक भीम महतो, राजेंद्र हाई स्कूल जारगंडी के शिक्षक Sanjay Kumar, plus two high school Chandan Kiyari के शिक्षक आशा रानी व हाई स्कूल रघुनाथ के शिक्षक दिनेश नायक का नाम शामिल है। पूर्वी सिंहभूम में जापानी बुखार का पहला मरीज अलर्ट जारी। जमशेदपुर के पूर्वी सिंहभूम जिले में जापानी बुखार का पहला मरीज मिला है। मरीज शहर के बारीडीह निवासी युवती है। सर्विस लाइंस विभाग की जांच में यह पुष्टि होने के बाद हड़कंप मचा है, क्योंकि 2022 में पहली बार किसी मरीज की सैंपल जांच रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। बता दें, इधर रिपोर्ट आने से फाइलेरिया विभाग की टीम युवती के घर पहुंचकर लार्वा जांच का अभियान चलाया। इससे मच्छर का लार्वा मिला है, जिसे स्वास्थ्य कर्मियों ने नष्ट कर दिया। वहीं क्षेत्र के निवासियों को जागरूक कर मच्छर से बचाव का उपयोग बताया है। शिक्षा मंत्री के आदेश को अफसरों ने दिखाया ठेंगा, शुक्रवार को स्कूल बंद। सरकारी स्कूलों में विभाग के आदेश के अनुपालन कराने में अभी भी जिला के पदाधिकारी गंभीरता नहीं दिखा रहे हैं। सिर्फ उर्दू स्कूल में ही शुक्रवार को अवकाश दिए जाने के शिक्षा मंत्री के सख्त आदेश के बावजूद इस शुक्रवार को भी कुछ जिलों के सामान्य स्कूल बंद पाए गए। ये सभी स्कूल मुस्लिम बहुल क्षेत्र में थे तथा इनमें कार्यरत शिक्षक भी इसी समुदाय के थे। इधर शिक्षा मंत्री द्वारा सभी जिलों से रिपोर्ट मांगे जाने पर अभी तक जामताड़ा से ही रिपोर्ट विभाग को मिल पाई है। रिपोर्ट भी अधूरी थी।
देवघर में छिहत्तर हजार कंवरियों ने किया जलाभिषेक। श्रावण मास के तीसरे दिन भी बाबा नगरी गेरुआधारी कंवरियों से पटा रहा। बता दें, कोरोना काल में दो साल श्रावणी मेला का आयोजन नहीं हो सका था। इस साल श्रावणी मेला का उत्साह देवघर वासियों के साथ जलार्पण के लिए आ रहे कंवरियों में भी देखा जा रहा है। तीसरे दिन सत्तर हजार से अधिक कांवरियों ने बाबा बैद्यनाथ पर जलाभिषेक कर मनोकामना मांगी। बता दें, पट खुलने के साथ ही पारंपरिक पूजा के बाद सुबह चार बजे से कांवरियों के लिए जलार्पण प्रारंभ किया गया। अहले सुबह कांवरियों की कतार बीएड कॉलेज तक पहुंच चुकी थी। शनिवार को सामान्य कतार में कुल अंठावन हजार चार सौ अंठावन, बाय अर्घा के माध्यम से चौदह हजार चार सौ अड़सठ और शीघ्र दर्शनम कूपन के माध्यम से बारह सौ चालीस कांवरियों ने जलार्पण किया है। राष्ट्रपति चुनाव को लेकर रांची में जुटे भाजपा विधायक मतदान तक करेंगे कैंप। भाजपा के केंद्रीय नेतृत्व के निर्देश पर राष्ट्रपति चुनाव के दो दिन पूर्व ही शनिवार को राजधानी रांची में भाजपा के सभी विधायक जुटान हुआ। भाजपा प्रदेश कार्यालय में विधायक दल के नेता बाबूलाल मरांडी की अध्यक्षता में हुई बैठक में इन विधायकों का राष्ट्रपति चुनाव को लेकर मार्गदर्शन किया गया और वोटिंग की जानकारी दी गई। सभी विधायकों को यह स्पष्ट निर्देश दिया गया है कि वे 18 जुलाई तक रांची में ही रहेंगे। वोटिंग के बाद ही वे अपने क्षेत्र का रुख करेंगे। जेपीएससी, यूपीएससी, जेईई, नीट जैसी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी का पूरा खर्च उठाएगी सरकार। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने राज्य के नौजवानों को बड़ी सौगात दी है। सीएम ने कहा है कि राज्य के नौजवानों को प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी का पूरा खर्च सरकार उठाएगी। जल्द ही सरकार JPSC, UPSC, engineering, medical, law आदि सभी तरह की प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी का खर्च उठाने के लिए कानून लाने जा रही है। अब पैसों के अभाव में युवाओं को तैयारी बीच में ही नहीं छोड़नी पड़ेगी। मुख्यमंत्री ने शनिवार को मोराबादी मैदान में निजी क्षेत्र के अंतर्गत नियोजन सह नियुक्ति पत्र वितरण समारोह में बोल रहे थे। रांची में एक करोड़ सत्तर लाख का गबन, पैसे ले उड़े एजेंसी कर्मी। रांची में एटीएम में पैसे डालने वाली एजेंसी सीएमएस इन्फो लिमिटेड के दो कर्मियों द्वारा एक करोड़ बहत्तर लाख सतहत्तर हजार नौ सौ रुपये गबन करने का मामला सामने आया है। मामले को लेकर बैंक मैनेजर के द्वारा कोतवाली थाने में आवेदन दिया गया। इस मामले को लेकर सीएमएस कंपनी के regional operation manager Indranil Singh ने कोतवाली थाने में एफआईआर दर्ज कराने को लेकर आवेदन दिया। ऑपरेशन मैनेजर ने अपने ही दो कर्मियों को आरोपी बताते हुए कार्रवाई की मांग की है। गढ़वा जिला के मानपुर में मुस्लिमों की आबादी नब्बे प्रतिशत, हिंदू बच्चों को नहीं मिलता प्रवेश। झारखंड के गढ़वा स्थित मानपुर गांव में मुस्लिमों की आबादी नब्बे प्रतिशत होने के कारण वहां सरकारी स्कूल में हिंदू छात्रों को प्रवेश ही नहीं दे रहे। बता दें, झारखंड से एक बार फिर से मुस्लिम बहुल इलाके में हिंदुओं के साथ भेदभाव और अत्याचार की खबर सामने आई है। इस बार गढ़वा जिले का है, जहां एक गांव में मुस्लिम आबादी अधिक होने के चलते वहां के सरकारी स्कूल ने हिंदू छात्रों को प्रवेश देना बंद कर दिया है। साथ ही पांच हिंदू बच्चों को स्कूल से निकाल भी दिया है।
रंगदारी के केस में पूर्व मंत्री योगेंद्र साव बरी। पूर्व मंत्री योगेंद्र साव को और एक मामले में साक्ष्य के अभाव में अदालत ने बरी कर दिया है। रांची के अपर न्यायुक्त विशाल श्रीवास्तव की अदालत ने योगेंद्र साव को बरी कर दिया। योगेंद्र साव पर जेल में रहते हुए मोबाइल का इस्तेमाल कर रंगदारी मांगने का आरोप था। इस मामले को लेकर साहेबगंज सदर थाना में 2007 में प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। ट्रायल के दौरान अभियोजन पक्ष की ओर से चार गवाहों को प्रस्तुत किया गया, लेकिन मामले के सूचक तत्कालीन जेल सुप्रिटेंडेंट डॉक्टर रूपम प्रसाद गवाही देने अदालत नहीं पहुंचे। उनको गवाही के लिए अदालत ने कई बार समन भेजा है। यशवंत सिन्हा ने अंतिम दिन Jharkhand में मांगा समर्थन। राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार यशवंत सिन्हा Jharkhand दौरा पर रहे। बता दें, समर्थन मांगने के अंतिम दिन यशवंत सिन्हा ने Jharkhand कांग्रेस के विधायकों और सांसदों के साथ बैठक भी की। वहीं यशवंत सिन्हा ने राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन भी मुलाकात कर समर्थन मांगा। हालांकि जेएमएम ने पहले ही एनडीए उम्मीदवार द्रौपदी मुर्मू को समर्थन देने की घोषणा कर दी है। नीट की परीक्षा आज Jharkhand के सभी जिलों में पहली बार सेंटर। नीट 2022 की परीक्षा 17 जुलाई को होने वाली है। इसमें पहली बार बदलाव करते हुए अभ्यर्थियों को 20 मिनट का अतिरिक्त समय दिया जाएगा। परीक्षा के लिए एक हफ्ते पहले ही एडमिट कार्ड जारी किया गया था। Jharkhand के अभ्यर्थियों के लिए सबसे खास बात यह है कि यह परीक्षा पहली बार है जब Jharkhand के सभी जिलों में परीक्षा के लिए केंद्र बनाए गए हैं। इस बार राजधानी रांची में नीट परीक्षा के लिए 10 केंद्र होंगे। मिली जानकारी के अनुसार 2021 में राज्य के कुछ ही जिलों में सेंटर बनाए गए थे। हालांकि रांची में 25 परीक्षा केंद्र थे। रांची का बिरसा मुंडा एयरपोर्ट देश में नंबर वन। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट ने एक बार फिर देश भर में अपनी मौजूदगी दर्ज कराई है। रांची के बिरसा मुंडा एयरपोर्ट को ग्राहक संतुष्टि सर्वे में देश भर में पहला स्थान मिला है। पहले स्थान पर रांची एयरपोर्ट के साथ साथ उदयपुर एयरपोर्ट भी संयुक्त रूप से शामिल है। एएआई की ओर से कराए गए सर्वे में पाँच पॉइंट स्केल पर रांची एयरपोर्ट ने चार पॉइंट नौ नौ अंक हासिल किए। यह सर्वे जनवरी 2022 से जून तक के बीच पहले राउंड के लिए किया गया था। इस सर्वे में देश भर के पचपन एयरपोर्ट को शामिल किया गया था, जिसमें रांची एयरपोर्ट ने टॉप स्थान प्राप्त किया है। देश में डर का माहौल, राष्ट्रपति चुनाव है विचारधारा की लड़ाई। राष्ट्रपति पद के यूपीए उम्मीदवार यशवंत सिन्हा ने रांची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा है कि देश की स्थिति बद से बदतर होती जा रही है। देश में खौफ का माहौल है, एजेंसियों का दुरुपयोग किया जा रहा है। राष्ट्रपति चुनाव पहचान की नहीं बल्कि विचारधारा की लड़ाई है। पहले मैं कह सकता था कि प्रजातंत्र खतरे में है, लेकिन आज रांची में कह सकता हूं कि प्रजातंत्र मृत प्राय हो गया है। आपको बता दें कि यशवंत सिन्हा शुक्रवार को रांची पहुंचे थे। इसके बाद प्रेस को संबोधित किया। उनके साथ Jharkhand कांग्रेस के प्रभारी अविनेश पांडे व कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर समेत अन्य मौजूद थे।
Jharkhand स्टेट ओलंपियाड में अड़सठ हजार विद्यार्थी शामिल होंगे। Jharkhand स्टेट ओलंपियाड में अड़सठ हजार विद्यार्थी शामिल होंगे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इस वर्ष से सरकारी स्कूल के बच्चों के लिए ओलंपियाड शुरू किया गया है। परीक्षा जेसीईआरटी द्वारा ली जाएगी। परीक्षा को लेकर जेसीईआरटी द्वारा दिशा निर्देश जारी कर दिया गया है। परीक्षा 18 से 20 जुलाई तक होगी। परीक्षा केंद्र का निर्धारण जिला स्तर पर किया गया है। गुमला में 20 एकड़ जमीन पर बनेगा नया बस स्टैंड। गुमला में 20 एकड़ जमीन पर नया बस स्टैंड बनाया जाएगा। इसके लिए जमीन चिन्हित करने का निर्देश उपायुक्त ने सीओ को दिया है। डीसी सुशांत गौरव गुमला शहरी क्षेत्र के विकास एवं सुंदर बनाने के लिए साफ सफाई, अतिक्रमण, बाजार टांड सहित अन्य विषयों को लेकर बैठक कर रहे थे। बैठक में बस स्टैंड बनाने के लिए लगभग 20 एकड़ जमीन का आकलन किया गया, जिसके तहत डीसी ने अंचल अधिकारियों को 20 एकड़ जमीन चिन्हित कर प्रस्ताव प्रस्तुत करने का निर्देश दिया। रामगढ़ में मीथेन गैस रिसाव का संज्ञान। Jharkhand के रामगढ़ जिले के मांडू प्रखंड अंतर्गत लाइको उत्तरी व लाइको दक्षिणी पंचायत में कई जगहों पर अधिक मात्रा में मीथेन गैस का रिसाव होने की खबर को प्राथमिकता से 14 जुलाई को प्रकाशित करने पर अधिकारियों ने संज्ञान लिया है। प्रखंड के अधिकारियों की टीम ने घटनास्थल पर पहुंचकर जायजा लिया। विभागीय टीम द्वारा इसकी जांच कराई जाएगी और सुरक्षा के इंतजाम किए जाएंगे। बता दें, रामगढ़ में मीथेन गैस रिसाव से ग्रामीणों में दहशत की खबर प्रकाशित होने के बाद प्रखंड के अधिकारियों में हलचल मच गई है। Jharkhand में इनामी PLFI zonal commander Santosh arrest. Jharkhand की चाईबासा पुलिस ने पीएलएफआई के जोनल कमांडर और दो लाख के इनामी नक्सली संतोष कंडुलना की गिरफ्तारी की पुष्टि कर दी है। शनिवार को आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में चाईबासा के एसपी आशुतोष शेखर ने बताया है कि संतोष कंडुलना पर पश्चिमी सिंहभूम के गुदड़ी, बंदगावा, तोरपा, तपकारा, रनिया खूंटी, सोनुआ और मुरहू थाना में हत्या और हत्या के प्रयास समेत कुल तैंतीस मामले दर्ज हैं। लातेहार से दो लाख का इनामी संजय किया सरेंडर। Jharkhand के लातेहार में शनिवार को दो लाख का इनामी जेजेएमपी का एरिया कमांडर संजय प्रजापति ने सरेंडर किया है। डीआईजी राजकुमार लाकड़ा व एसपी अंजनी अंजन के समक्ष नक्सली संजय प्रजापति ने सरेंडर किया। Jharkhand सरकार की नई दिशा कार्यक्रम से वह प्रभावित हुआ है। इसके बाद उसने सरेंडर करने का निर्णय लिया। बता दें, उपेंद्र खेरवार के कहने पर वह नक्सली संगठन में शामिल हुआ था। पुरानी पेंशन दिए जाने पर स्वास्थ्य कर्मियों ने मनाया जश्न। राज्य सरकार द्वारा पुरानी पेंशन को कैबिनेट में मंजूरी मिलने पर स्वास्थ्य कर्मियों ने खुशी जाहिर की है। स्वास्थ्य कर्मियों ने सिविल सर्जन सहित एक दूसरे को अबीर गुलाल लगाकर खुशी का इजहार किया। वहीं एक दूसरे को मिठाई भी खिलाया। मौके पर civil surgeon doctor Kamlesh Kumar ने कहा है कि सरकार ने सामाजिक पहलुओं को देखते हुए सराहनीय कार्य किया है।
यौन उत्पीड़न के आरोपी खूंटी के निलंबित आईएएस सैयद को मिली जमानत। यौन उत्पीड़न को आरोपित निलंबित आईएएस अधिकारी सैयद रियाज अहमद को जमानत मिल गई है। एडीजे वन के न्यायालय ने शनिवार को दस दस हजार रुपये के मुचलके पर जमानत पर रिहा करने का आदेश सुनाया है। दरअसल आईआईटी मंडी की एक छात्रा के साथ यौन उत्पीड़न के आरोप में खूंटी के आईएएस अधिकारी सैयद रियाज अहमद जेल में बंद थे। उनके ऊपर आरोप है कि उन्होंने शैक्षणिक दौरे पर खूंटी आए आईआईटी मंडी की एक छात्रा के साथ उन्होंने यौन उत्पीड़न किया है। हर तीन माह में जुड़वा सकेंगे वोटर लिस्ट में नाम। भारत निर्वाचन आयोग ने मतदाता सूची में नाम शामिल कराने के लिए भरे जाने वाले प्रपत्रों को सुविधाजनक बनाया है। इससे मतदाता सूची में नाम शामिल कराना आसान हो जाएगा। आयोग ने मतदाता सूची में नाम शामिल कराने के लिए चार आहर्ता तिथि तय की है। इससे अब यदि अप्रैल, जुलाई या फिर अक्टूबर में अठारह वर्ष के हो रहे हैं तो आपको जनवरी तक नाम शामिल करने का इंतजार नहीं करना होगा। धन्यवाद।
तो यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें Jharkhandi news फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूले।